नमस्कार, SADHNA NEWS राजस्थान में आप सबका स्वागत है। आज हमारी टीम पहुंची है ग्राम पंचायत सोमलपुर। आज हमारे साथ युवा सरपंच छोगानाथ जी आए हुए हैं। जानना चाहते हैं किन मुद्दों को लेकर इस चुनाव मैदान में उतरे हैं, क्या है गांव की कहानी, खुद सरपंच की जुबान। आज हमारे साथ युवा नेता और पंचायत समिति सदस्य हैं, इनसे भी जानना चाहते हैं। सबसे पहले सर आपका पूरा परिचय, आपका नाम?
मेरा नाम हाकम अली है, मैं पंचायत समिति सदस्य हूँ।
हम्म, बिल्कुल हाकम जी, आप बात बताएं कि ग्राम पंचायत में किन मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ा गया है?
और जी हम हमारे गांव में पानी की बड़ी परेशानी है और टाटा पावर हमारे गांव में है।
हम्म,
हम बहुत गांव बहुत परेशान है टाटा पावर से, बिल इतने आ रहे हमारे। उस इस मुद्दे पे भी हमने चुनाव लड़ा था और हम गहलोत साहब के पास भी जाएंगे इसको लेके।
बिल्कुल।
टाटा पावर से हम बाहर करवाएंगे। पानी की परेशानी भी हमारे ढाणियों के अंदर है, बहुत बड़ी परेशानी है हमारे पानी की और टाटा पावर की।
नहीं, आ, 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 हाँ जी, आप बताएं।
तो और एक राजस्व राजस्व गांव भी बनवाएंगे हमारे ढाणियों को, मतलब हमारे राजस्व गांव नहीं है वो भी हम
अच्छा अच्छा, राजीव से कोई गांव नहीं है, सिर्फ एक ग्राम पंचायत ही है।
ग्राम पंचायत ही है हमारी।
नहीं हाकम जी, जो टाटा पावर की आप बात करें, इससे पहले क्या चुनाव में ये मुद्दा रहा था कि इससे पहले किसी भी जनप्रतिनिधि ने इसकी ओर आवाज़ नहीं उठाई?
नहीं, नहीं उठाई है। देखो हमारे सरपंच साहब थे, हो सकता उनकी कोई कमी थी या उनको मालूम नहीं था, ये टाटा पावर उनकी टाइम में आया था, हो सकता नहीं, विरोध नहीं हुआ था।
हम्म, हम्म, अच्छा, कोई विरोध प्रदर्शन नहीं हुआ? अच्छा,
अगर विरोध होता होता तो ये टाटा पावर हमारे गांव में नहीं आता।
पेयजल की बात करें, कहते हैं जल है तो जीवन है। पानी की क्या समस्या आ रही है, पानी की समस्या के समाधान के लिए आपके क्या प्रयास होंगे?
जी हमारे मुख्य गांव में तो पानी की परेशानी नहीं है, जो ढाणियाँ है ना, मजरा ढाणियाँ हमारे, उनमें बहुत बड़ी परेशानी, लाइन बिछड़ रखी है लेकिन लाइन में से पानी नहीं जा रहा आगे, वो ऊंचाई की वजह से जा नहीं रहा।
हम्म, अच्छा, हम्म, मुख्यालय पर तो अच्छा पानी आ रहा है और ढाणियों में पानी नहीं आ रहा।
तो हाँ, ढाणियों में नहीं है, उसके लिए हम प्रयास करेंगे और ढाणियों में पानी पहुंचा के रहे, किसी भी कीमत में हमारे को कहीं भी जाना पड़े।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। अब मैं शिक्षा पे बात करूंगा, कहते हैं ना शिक्षा का ज्ञान सबसे बड़ा ज्ञान माना गया है। शिक्षा के प्रति ग्राम पंचायत का स्तर क्या है?
देखो हम लाइब्रेरी भी खुलवाएंगे और गर्ल्स स्कूल हमारे गांव में नहीं है, वो भी अलग खुलवाएंगे। उसके लिए भी हम बहुत कहीं भी जाना पड़े हम प्रयास करेंगे और विकास पे ही हम पाँच साल खरे उतरेंगे, विकास करवाएंगे गांव में, जो भी सड़कों का हुआ, शिक्षा का हुआ, पानी का हुआ, ये टाटा पावर का, ये चार पांच मुद्दे हमारे बहुत बड़े अहम मुद्दे हैं। देखो हॉस्पिटल हो हमारे गांव में नहीं हो तो हमारे को इतनी परेशानी नहीं आएगी, क्योंकि हम सिटी के पास में, हम सिटी में पहुंच जाते जल्दी।
नहीं हाकम जी, बात करते हैं कि विकास के मुद्दे आपने जनता से वादे भी किए हैं कि हम ये करवाएंगे वो करें, बात आती है बजट की, बजट कहाँ से लाएंगे जो विकास हो?
तो हम जाएंगे ना मुख्यमंत्री के पास जाएंगे, जो मंत्री है, जिस विभाग का जो मंत्री है उनके पास जाएंगे, उनसे लाएंगे।
हम्म, हम्म, आप पंचायत समिति सदस्य हैं, प्रधान जी से भी बात हुई होगी, जिला प्रमुख से भी बात होगी, गांव के मुख्य भी बताए मुद्दे बताए होंगे, ऐसी कोई नेताओं से बात हुई है आपकी?
हाँ बात तो हो, हो रखी है ना बात हो रखी है नेता से जान पहचान भी है हम भीख मांग मांग के लाएंगे हम गांव के लिए बिल्कुल मांगेंगे हम भीख मांग के लाएंगे गांव में।
गांव के लिए भीख भी मांगे। हाकम जी, ज़्यादातर हमें समस्या सामने ये आ रही है, हम गांव में जाते हैं, एक तो आती है खाद्य सुरक्षा की समस्या, दूसरी आती है पेंशन योजना की समस्या, ऐसी कोई समस्या आपके गांव में?
जी। नहीं हमारे गांव में नहीं हम करा रखे हमारी टीम लग रखी है अगर कोई वृद्धा पेंशन ले या किसी की कोई परेशानी है तो हमारी टीम है हम खुद भी एक्टिव है इसके अंदर और हम खुद भी काम करते हैं हमारी टीम भी पूरी काम करती है।
हाकम जी, युवा वर्ग के लिए मैं प्रश्न करना चाहूँगा, युवा वर्ग के लिए रोजगार के क्या संसाधन है आपकी ग्राम पंचायत में? युवा वर्ग को रोजगार के लिए कहाँ जाना पड़ रहा है?
देखो ये पूरे हिंदुस्तान में हो रहा हमारे गांव में नहीं हो रहा।
हम्म,
पूरे हिंदुस्तान में युवा रोजगार के लिए बहुत बड़ी परेशानी है।
हम्म,
हम भी कोशिश करेंगे हमारे गांव में भी जो अगर हमारे इसमें पंचायत में होगा वो भी करेंगे बाहर भी हमारे से जो हेल्प होगी हम करेंगे। देखो हम तो रोजगार दे नहीं सकते।
बिल्कुल बिल्कुल, सिर्फ ग्राम पंचायत के पास नरेगा योजना है, उसका ही रोजगार है, ना कि और कोई प्रोजेक्ट का रोजगार।
हमारे हमारे
हाकम जी, युवाओं के लिए एक और प्रश्न करना चाहूँगा, आपने देखा होगा युवा वर्ग आजकल नशे में बहुत ज़्यादा जा रहे हैं, आपके क्या प्रयास होंगे कि ग्राम पंचायत को नशा मुक्त किया जाए?
हम बिल्कुल प्रयास करेंगे कहीं भी कुछ हम देखेंगे पुलिस को बुलवाएंगे हम समझाएंगे समझो भाई इस चीज़ को ये नशा खराब चीज़ है। इसमें हम पूरा प्रयास रहेगा हमारा समझाने का रहेगा नहीं समझेगा तो हम पुलिस को भी बुलाएंगे प्रयास पूरा करेंगे हम।
पूरा पूरा प्रयास करेंगे ग्राम पंचायत को नशा मुक्त किया जाए। हाकम जी, मेरा लास्ट प्रश्न है, क्या भ्रष्टाचार बढ़ रहा है या कम हो रहा है?
देखो जी इस पे आपको भी मालूम है आप भी मीडिया में हो भ्रष्टाचार तो बढ़ ही रहा है।
आपके प्रयास होंगे कि ग्राम पंचायत भ्रष्टाचार मुक्त की जाए?
बिल्कुल बिल्कुल हम भ्रष्टाचार ख़त्म करने की कोशिश में रहेंगे। देखो हम भी नेता की गिनती में आते हैं लेकिन हम कर, ख़त्म करवाएंगे इसको कम करवाएंगे। हम वे वो नेता नहीं है जो भ्रष्टाचार को बढ़वाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल,
ये तो गांव भी जानता देखो मैं भी पंचायत समिति सदस्य में भी तेरह सौ तेरह वोटों से जीता हूँ और मेरा प्रतिनिधि ये सरपंच को भी ग्यारह सौ चौरानवे वोटों से जीता के लाया मेरी टीम पूरी साथ है।
वेरी गुड, बिल्कुल। हाकम जी, कल 26 जनवरी का पर्व है, देश का सबसे बड़ा पर्व है, आपकी जनता, ग्राम पंचायत की जनता और देशवासियों को चैनल के माध्यम से क्या संदेश देंगे?
सबको मैं धन्यवाद दूंगा आप पहले तो मेरे गांव की जनता को कि हम हमको इस लायक समझा और हम मेरा सरपंच भी बनाया मेरे को भी बनाया और कल बहुत बड़ा दिन है अपने लिए, इसलिए मैं सबको धन्यवाद दूंगा।
बिल्कुल, धन्यवाद हाकम जी चैनल में बात करने के लिए। आज हमने बात की सरपंच प्रतिनिधि और पंचायत समिति सदस्य हाकम जी से। इन्होंने बताया कि हमारा सपना है ग्राम पंचायत का चौमुखी विकास करवाना, जनता ने साथ दिया है तो विकास होगा। देखते रहे SADHNA NEWS। मैं शंकर बंसारी, मेरे सहयोगी अजय शर्मा। सरपंच साहब बोल ही नहीं यार थे तो यार शरीर खत्म कर दिया।